आज मैं लेके आई हूँ अपनी रसोई में mooli ka paratha और ये बहुत ही अच्छी बनती है। तो इसे हम कैसे बनाएँगे, चलिए देखते हैं अपने किचन में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि आटे लेंगे। आटा लिया है हमने यहाँ दो कटोरी, इसमें थोड़ा नमक और थोड़ा तेल डाल के, रिफाइंड तेल, इसे गूँथ लेंगे। और आटे को बहुत ही सॉफ्ट गूँथना है, कड़ा नहीं गूँथना है, क्योंकि जब इसे हमें इसमें हम इसको भरना है ना mooli ka paratha को तो बनाने के लिए, तो इसमें क्या होता है ना, फट जाते हैं। तो इसको बहुत ही सॉफ्ट बनाना है, बिल्कुल इस तरह। ये बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट है, इसे थोड़ा देर छोड़ देंगे। और अब यहाँ पे मूली को हमने क्रश कर लिया है और इसे अब थोड़ा तेल डालेंगे और इसमें मेथी जीरा डाल के और लहसुन, अदरक का पेस्ट, अदरक कुटा हुआ या पेस्ट भी लीजिए, मिर्ची काटी हुई। और यहाँ पे हमने भून के चना को और फूले हुए चना को और इसमें पेस्ट बना के इसमें दो चम्मच यहाँ पे भूंजेंगे पेस्ट डालकर, जो हमने पीस लिए थे। और ये थोड़ा सौंधे होने तक रखेंगे। ये तैयार हो गए हैं। अब इसमें हमने थोड़ा सा हल्दी मिला दिया है ताकि थोड़ा कलर आए और टेस्टी भी लगे। और इसे भी हमने भूंज लिया। ये बहुत अच्छा और सोंधी खुशबू आ रही है यहाँ पे। अब इसमें हम क्या करेंगे कि थोड़ा नमक डाल लिए हैं स्वाद अनुसार। और अब इसमें हम आलू भी मिलाएँगे, क्योंकि यहाँ पे आलू भी थोड़ा हमने रखा है, तो इसलिए पहले आलू को भी मिक्स करेंगे इसमें जीरा गोलकी का पाउडर डालकर, क्योंकि अब ये रेडी हो चुके हैं। और लास्ट में हम इसमें मूली डाला है और इसे हम थोड़ा दो तीन मिनट के लिए भूंज लेते हैं। और इसमें हम एकदम बारीक काटा हुआ, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा प्याज मिलाएँगे और थोड़ा ऊपर थोड़ा सा धनिया, और इसे थोड़ा चला के इसे हमें उतार लेना है। तो अब ये रेडी हो गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं। और हमने जो यहाँ पे आटा लगाए थे और ये आटे के छोटे-छोटे लोई को हमने तैयार करना है। इस तरह से बिल्कुल इसे दबा दबा कर इसे पतले बनाना है, नीचे पतला ऊपर थोड़ा मोटा रहना चाहिए। तो इससे अगर आप भरते हैं मूली के मूली के फिलिंग जो हमने बनाए हैं, तो वहाँ पे भर कर इसे हम इस तरह से दबा दबा के भरेंगे तो ये बिल्कुल ही नहीं फटती। और आटे को तो यहाँ पे सॉफ्ट हमने रखा ही है। और इस तरह से बस ऊपर से हल्के से दबा दीजिए और इसे हाथों से फैलाइए धीरे धीरे। इसे इस तरह से फैला के अगर इसे हम बेलेंगे तो ये फटते बिल्कुल ही नहीं है। थोड़ा सूखा आटा देकर इसे हम बेलेंगे और इस तरह से हल्के हल्के दबा के, ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाएँगे, नहीं तो ये फट जा सकते। तो इसे हम बस ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं देना है, इसलिए हल्का हल्का दबाएँगे। और एक ये आलू हमने यहाँ पे जो डाले हैं ना, इससे बहुत अच्छी टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे मैंने नए तरीके से बनाया है और ये आलू डालकर, तो आलू मिक्स जो किया इसे बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा। मूली, बेसन और आलू मिक्स के आप ही एक बार ज़रूर इसे बनाइएगा, तो ये बहुत अच्छा बनता है। और दूसरे वाली लोई को भी मैं इसी तरह से तैयार करूँगी, इसे दबा दबा कर इसे हल्के और इस तरह से घुमा के इसे हम यहाँ पे बना लेंगे और इस तरह से दबा कर इसे फैलाएंगे।
ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से ये फैल जाए, इसे फिर हमने सूखा आटे को थोड़ा देकर इसे हम हल्का हल्का बेलेंगे, ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं करना है, इसे धीरे धीरे बेलेंगे। और ध्यान रखना है इसे कि अच्छे से कहीं से निकले नहीं तो इसीलिए हमने इसे पहले ही तैयार कर लिया है। ये आलू मिलाने पर बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। अब चलिए इसे हम एक तवे में गर्म हो गए हैं और थोड़ा इसे डालकर, थोड़ा तेल डालकर इसे हम सेकेंगे। इसे हम कढ़ाई में भी तल सकते हैं तेल डालकर, लेकिन यहाँ पर हम सेक के बनाएँगे। तो यहाँ पे इस तरह तवे पर ये देखिए बिल्कुल इस तरह से फूले फूले से है, चारों तरफ़ से देखिए मेरे फूल के बहुत अच्छे बने हैं mooli ka paratha. और इससे पता चलता है कि अंदर और बाहर दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से सीज गई है, कच्चा नहीं है यहाँ पे। और ये फूलने का ही ये संकेत देता है कि दोनों तरफ़ साइड से पक चुके हैं, अंदर और बाहर दोनों तरफ़ से। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से रेडी हो गए हैं, इसे पलट लेंगे और ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल या घी देकर इसे हम सेकेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गए हैं मेरे mooli ka paratha. आप ये देख सकते हो कितने अच्छे बन के रेडी हो गए हैं। मैंने यहाँ पे एक प्लेट में निकाला है और इसे हम आपको खोल के भी दिखा देते हैं। ये देखिए बिल्कुल गर्म है, लेकिन मैंने आपको खोल के यहाँ पे दिखाया है और दूसरे वाले को मैं इसी तरह से रेडी करूँगी। तो इसी तरह से हमने सारे mooli ka paratha को रेडी किया है। तो आप एक बार इसे बन के पूरे रेडी हो गए हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, यकीन मानिए, क्योंकि ये इतना अच्छा मैंने पहली बार इसे बनाया है और ये इतना अच्छा टेस्ट बनाया है कि मैंने सोचा आप लोग बता दूँ। तो आपको भी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे।